हेलो दोस्तों, अभिनव नाम है मेरा, स्वागत करता हूं आप सबका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel maths by Abhinav Rajput और Prime Time 2.0 में। आज हम लोग परसेंटेज की चौथी क्लास करने वाले हैं। क्लास वर्क क्वेश्चन आपने ऑलरेडी कर लिया है, ये होमवर्क के क्वेश्चंस है। टोटल 26 क्वेश्चंस करने वाले हैं आज हम। इसमें तीन टाइप्स कवर होगा। एक होगा मार्क्स बेस्ड क्वेश्चंस कि इसके इतने मार्क्स आए ये फेल हो गया, इसको और इतने मार्क्स चाहिए पास होने के लिए। फिर एक पॉपुलेशन के क्वेश्चंस करेंगे कि पॉपुलेशन 10% बढ़ा, फिर 20% बढ़ा, फिर 30% बढ़ा। और फिर हम इलेक्शन के क्वेश्चंस करेंगे कि इस वोटर को इतना सीट वोट मिला, इतने वोट से जीत गया। इन तीनों टाइप्स को आज हम कवर करने वाले हैं टोटल 26 क्वेश्चंस के जरिए। I hope आपने क्लास वर्क कर लिया होगा, नहीं किया है तो जरूर कर लेना। और जो क्लासेस है इसकी पीडीएफ के लिए आप Telegram channel maths by Abhinav Rajput जरूर ज्वाइन कर लेना, ठीक है। और अगर आपके कोई पर्सनल क्वेश्चंस होते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो। अगेन अगर आप सर्च करते हो Maths By Abhinav Rajput तो मेरा आईडी आ जाएगा, वहां पे आप मुझे फॉलो कर लेना और वहां पे आप मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हो। तो क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। देखो पहले है मार्क्स इन एग्जामिनेशन। देखो क्या है, और हमारे जो क्वेश्चंस होते हैं, जो भी बच्चे सिर्फ हमें यूट्यूब पे देखते हैं, मैं आपको बता देता हूँ पेड और फ्री में डिफरेंस क्या है कि यही एक और पीडीएफ होता है जो पेड में मिलता है और सेम क्वेश्चंस होते हैं उसमें भी। अब पेड वाले बच्चे वहां करते हैं और ये क्वेश्चन उन्हें होमवर्क में मिल जाता है। आप होमवर्क में, और जो होमवर्क वाले क्वेश्चंस होते हैं वो सबके लिए होता है, पीडीएफ भी सबके लिए होता है। तो जो बच्चे पेड में हैं उन्हें बुक्स परचेज करने की जरूरत नहीं पड़ती है, फ्री वालों को बुक्स खरीदना पड़ता है, बस इतना ही फर्क है, अदरवाइज और कोई फर्क नहीं है। पढ़ाता मैं दोनों ही जगह हूं, वहां थोड़ा वेल मतलब और ज्यादा एक्सप्लेन करके होता है, लेकिन यहाँ पे भी मैं एक्सप्लेन कर ही देता हूं। देखो एक एग्जाम है, उसमें 80% बॉयज पास है। कितने बच्चे पास है? 80% इंग्लिश में, 85% पास है MATHS में, और 75% है जो दोनों में ही पास है। ओके, और ये कह रहा है कि अगर 45 फेल्ड इन बोथ, 45 बच्चे दोनों में ही फेल हुए हैं, तो बताओ कितने बच्चे एक्चुअली में एग्जाम के लिए बैठे थे। तो कभी भी इस टाइप का क्वेश्चन आए तो इसको ऐसे समझो कि ये है स्कूल, ये क्या है? ये स्कूल है। ये वो बच्चे हैं जो इंग्लिश में पास हुए हैं, ये वो बच्चे हैं जो MATHS में पास हुए हैं, ठीक है। ये क्या है? ये इंग्लिश है। और इंग्लिश में कितने बच्चे पास हुए हैं? इंग्लिश में हुए हैं 80%। कितना? 80%। और दूसरा क्या था? MATHS. बताओ MATHS में कितने बच्चे पास हुए हैं? MATHS में हुए हैं 85%, ठीक है। अब देखो ये जो ए वाला पार्ट है ये वो बच्चे हैं जो सिर्फ इंग्लिश में पास हैं, बी बच्चे वो हैं जो सिर्फ MATHS में पास है, और सी ऐसे बच्चे हैं जो दोनों में ही पास है, जो दोनों में ही पास है। और एक्चुअली में 75% बच्चे, 75% बच्चे ऐसे हैं जो दोनों में ही पास हैं, यानी कि सी की वैल्यू कितनी है? 75। अब एक बात बताओ, इंग्लिश में टोटल कितने बच्चे पास हुए हैं? 80%। टोटल कितने? 80%। यानी कि पिछहत्तर तो ये जो दोनों में ही पास है, और पांच परसेंट ऐसे जो सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश में है। ऐसे ही देखो कि MATHS में 85 परसेंट बच्चे पास हुए हैं, इस 85 में 75 ऐसे बच्चे हैं जो दो जो दोनों में ही पास हुए हैं, यानी बचे हुए 10 परसेंट ऐसे हैं जो सिर्फ और सिर्फ MATHS में पास हुए हैं। अब अगर मैं देखूं तो पूरे स्कूल में कितने बच्चे थे? 100। पूरे स्कूल में कितने बच्चे थे? 100। पांच बच्चे सिर्फ इंग्लिश में पास हुए, पिछहत्तर दोनों में और 10 सिर्फ MATHS में। यानी कि अगर मैं इन सबको ऐड कर दूं तो कितने हैं? 90। 90 परसेंट ऐसे बच्चे हैं जो आइदर MATHS में पास हुए और इंग्लिश में पास हुए या फिर दोनों में ही पास हुए हैं। ये जो बचे हुए 10 परसेंट बच्चे हैं, ये कौन से बच्चे हैं? ये वो बच्चे हैं, ये वो नालायक बच्चे हैं जो फेल हो गए। ये 10 परसेंट कौन से बच्चे हैं जो फेल हो गए? हमारे अकॉर्डिंग अगर पूरे स्कूल में 100 बच्चे हैं तो 10 बच्चे फेल हुए हैं, बट ये लोग कह रहे हैं 45। तो 45 किसकी वैल्यू है? 10 की। चाहिए किसकी? 100 की। सॉल्व कर लो इसको, 450 आ जाएगा। यानी कि टोटल स्कूल में कितने बच्चे हैं? 450। देख रहे हो कितना आसान है। एक एग्जाम है, Mahua got 10% less marks than Supriyo in maths. देखो महुआ के ना सुप्रिया से 10% कम आए हैं, यानी अगर सुप्रिया के 10 आए होंगे तो महुआ के कितने? 9। 10% कम का मतलब है कि अगर उसके 100 है तो इसके 90। महुआ के 81 मार्क्स आए हैं, कितने? 81। तो बताओ सुप्रियो के कितने मार्क्स आए होंगे? तो 81 एक्चुअली में किसकी वैल्यू है? 9 की, तो 10 की कितनी हो जाएगी? 90। कैसे? 81 वैल्यू है 9 की, चाहिए किसकी? 10 की, तो उसको सॉल्व करोगे 90, यानी सुप्रियो के कितने मार्क्स आए हैं? 90। सिंपल, कोई एक्स नहीं, कोई बेसिक नहीं, सारे क्वेश्चंस प्यार से। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखो क्या है। एक एग्जाम है, चौंतीस परसेंट बच्चे MATHS में फेल हुए हैं। ध्यान रखना फेल से नहीं होता है क्वेश्चन, क्वेश्चन हमेशा पास से होता है। अगर MATHS में 34 परसेंट बच्चे फेल हुए हैं तो पास कितने हुए होंगे? 66। हमेशा 100 बच्चे रहते हैं, ध्यान रखना हमेशा टोटल बच्चे 100 परसेंट है। अगर 34 परसेंट फेल है तो पास कितने हैं? 66। इंग्लिश में कितने बच्चे फेल है? 42, तो पास कितने हैं? 58, 58, ओके। और 20 परसेंट ऐसे बच्चे हैं जो दोनों में ही फेल हुए, जो दोनों में ही फेल हुए हैं। तो अगर मैं 100 में से घटा दूं तो आइदर मैथ और इंग्लिश और बोथ, यानी कि ऐसे बच्चे जो MATHS में पास हुए केवल, या केवल इंग्लिश में पास हुए, या दोनों में ही पास हुए, ऐसे कितने बच्चे हैं? 80 परसेंट। कैसे? अब देखो 20% वो बच्चे हैं, ये कह रहे हैं 20% failed in both the subject, जो दोनों में ही फेल है। तो बचे हुए 80% किसी ना किसी में तो पास होंगे ना, क्लियर है ना। अब देखो जब आप डायग्राम बनाओगे, देखो ये ए बनाओगे, ये बी बनाओगे, जैसे ये ए है, ये बी है, ये MATHS है 66, ये इंग्लिश है कितने 58, 58, ठीक है। अब देखो पार्ट कैसे करोगे, ए बी और सी, क्लियर है। अब देखो इसको कैसे करते हैं, A plus B plus C, अगर मैं तीनों को ऐड कर दूं, ए ऐसे बच्चे हैं जो केवल MATHS में पास हुए हैं, सी ऐसे बच्चे हैं जो केवल इंग्लिश में पास हुए हैं, बी ऐसे बच्चे हैं जो दोनों में पास हुए हैं, और इन तीनों को अगर मैं ऐड कर दूं तो 80 आ रहा था, कितना था 80। अब देखो कितने प्यार से निकल जाएगा। और ए प्लस बी की वैल्यू कितनी है 66, अगर मैं इसमें से घटा दूं तो सी की वैल्यू कितनी आ जाएगी 14, यानी 14 बच्चे ऐसे हैं जो बेसिकली सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश में पास हुए हैं। अब 58 में घटा दो तो इसकी वैल्यू आ जाएगी 44, कितना 44, 44 इसमें से घटा दो, ए की वैल्यू आ जाएगी 22। क्या पूछा आपसे? आपसे पूछा है the percentage of student who passed in both the subject, जो दोनों में ही पास हुए हैं, बताओ कितने हैं 44%। समझ रहे हो? कोई फॉर्मूला नहीं, कोई ट्रिक नहीं, आराम से हो जाएगा। सिंपल आपको डायग्राम बनाना है और आंसर आपके सामने है। देखो ये वाला क्वेश्चन बहुत आता है एग्जाम में, बहुत ज्यादा आता है, बहुत ज्यादा। ओके देखो क्या है, एक एग्जाम है, उसको किसी भी बच्चे को पास होने के लिए ना 40% मार्क्स चाहिए। कितने? 40% मार्क्स चाहिए, 40% मार्क्स चाहिए पास होने के लिए, ठीक है। एक कैंडिडेट जिसके 220 मार्क्स आए हैं वो फेल हो गया है 20 मार्क्स से। देखो कितने मार्क्स आए हैं भैया के, 220, और वो फेल हो गया 20 मार्क्स से। यानी कि मैं कह सकता हूं कि अगर उसके 240 मार्क्स होते तो वो पास हो जाता, अगर वो 240 नंबर लेकर आता तो वो पास हो जाता ना, इसमें तो कोई डाउट नहीं है ना। यानी कि 240 जो है वो एक्चुअली में 40% की वैल्यू है, 240 पासिंग मार्क्स है यानी 40% है, तो 100 कितना होगा, सिंपल 600। ये 600 क्या है? ये 600 है बेसिकली पासिंग मार्क्स। ये क्या है 600? Passing marks, sorry maximum marks, my mistake, passing marks तो 240 है, मैक्सिमम मार्क्स कितने हैं 600, यानी 600 में से 240 चाहिए पास होने के लिए। एक एग्जाम है उसमें 1100 बॉयज है और 900 गर्ल्स है, एग्जाम में अपेयर हुए हैं, ठीक है, कितने हैं देखो 1100 बॉयज और 900 गर्ल्स। अब देखो 50% ऑफ बॉयज क्या है, पास है, 50% ऑफ बॉयज यानी कि 550 पास है और 550 फेल है। ये कौन है? ये मैं बात कर रहा हूं बॉयज की। गर्ल्स की गर्ल्स 40% पास है, 900 का 40% कितना होता है? 360। कितने बच्चे फेल है? 560। क्लियर है? ये डायरेक्ट आप लिख सकते हो, 900 का 40% 360 है, 900 का 60% 540 है। क्या पूछा आपसे? The percentage of candidate who failed, failed, failed का बताना कितने बच्चे फेल हुए हैं टोटल। तो देखो हमारे अकॉर्डिंग ये 550 बॉयज और लड़कियां कितनी? 540, यानी टोटल 1090, 1090 बच्चे फेल हुए हैं। आउट ऑफ टोटल बच्चे कितने थे? 2000। इसको कर दो 54.5, 54.5% बच्चे, 54.5% बच्चे दोनों में ही फेल है, दोनों में ही फेल है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, दो सक्सेसिव ईयर में 175 student of school appeared for the final examination. पहले साल 100 बच्चे अपेयर हुए, दूसरे साल 75। क्लियर है? ये किसमें आ, किसके लिए अपेयर हुए हैं? फाइनल एग्जाम के लिए। ओके, पहले साल 75% बच्चे और दूसरे साल 60% बच्चे पास है। तो एवरेज रेट ऑफ पास कितना हो जाएगा? देखो एवरेज रेट ऑफ पास यानी कि टोटल कितने बच्चे एवरेज पास हुए हैं। तो देखो 100 में से कितने बच्चे पास हुए? 75%, यानी कि 75, 100 का 75 75 ही रहता है। सेकेंड ईयर कितना? 60%, 75 का 60% कितना होता है बताओ? 45। कैसे करोगे? 75 का 60%, इसको सॉल्व कर दोगे 45 आ जाएगा। यानी टोटल कितने बच्चे पास हुए हैं दोनों साल मिला के? 120 आउट ऑफ 175। कितने में से? 175 में से। कितना परसेंट है ये? यही तो निकालना है। 25 फोर जा, 25 सेवन जा, 480 अपॉन में 7। एक तो देखो आंसर वही होगा जिसके नीचे 7 है, ठीक है, करके देख लो, यही आ जाएगा। सात छह बयालीस, सात आठ छप्पन, sixty eight four by seven percent, option number D. Question number seventh, एक एग्जाम है, हाँ क्वेश्चन नंबर सेवन देखो क्या है। एक एग्जाम में 60% जो स्टूडेंट है ना वो इंग्लिश में पास हुआ है। किसमें पास हुआ है? इंग्लिश में। 70% हिंदी में और 40% दोनों में। तो देखो कैसे होगा, सिंपल देखो, दोनों में कितने पास हुए हैं? 40%। इंग्लिश में कितने बच्चे पास थे? 60। हिंदी में कितने थे?
70। ओके, तो 60 में से 40 घटाया, 20% ऐसे जो सिर्फ इंग्लिश में, 70 में 40 घटाया, 30% ऐसे जो सिर्फ हिंदी में। क्या पूछा आपसे? What percent of student fail in both the English and, कितने बच्चे दोनों में ही फेल हुए हैं। तो अब देखो 20 प्लस 40 प्लस 30, अगर मैं इनको ऐड करूं तो 90 आ रहे हैं। ये 90% ऐसे बच्चे हैं जो किसी न किसी एक सब्जेक्ट में पास हुए हैं, यानी बचे हुए 10% बच्चे दोनों में ही फेल हुए हैं। अब देख रहे हो कितना फास्ट हो रहा है। क्वेश्चन नंबर 8 देखो, एक student has to secure minimum 35% marks. कितने चाहिए उनको मार्क्स? 35% मिनिमम मार्क्स चाहिए पास होने के लिए। अगर उसके 200 मार्क्स आए और वो फिर भी फेल हो गया 10 मार्क्स से, देखो कितने नंबर लाया है भाई साहब ने, 200, और कितने चाहिए 10, यानी टोटल कितने मार्क्स चाहिए पास होने के लिए 210। नंबर में 210 और परसेंटेज में, परसेंटेज में कितना 35। तो कह सकते हो कि 210 पिछहत्तर, 35 की वैल्यू है, तो 100 की कितनी होगी, कर दो इसको, ये कट जाएगा 6 से, 600, यानी पासिंग मार्क्स कितना है 600, सॉरी मैक्सिमम मार्क्स अगेन 600 क्या है maximum marks. I hope clear होगा। क्वेश्चन नंबर 9 देखो क्या है। एक कैंडिडेट है भाई साहब 30% लेकर आते हैं, कितना लेकर आते हैं 30% और फेल हो जाते हैं 5 मार्क्स से, यानी कि इसके 30% आए हैं और वो फेल हो गया है 5 मार्क्स से, यानी 5 नंबर और ले आता तो भाई पास हो जाता। एक और कैंडिडेट है उसके 40% आए हैं और वो 10 नंबर ज्यादा लाया है, यानी कि अगर वो 10 नंबर कम भी लाता ना तो भी वो पास हो जाता। कह सकते हो ना, अगर वो 10 नंबर कम भी ले आता तो भी वो पास हो जाता। आपसे पूछा है minimum marks required to pass, minimum passing marks कितना है। अब देखो जरा, जरा गौर से, अगर मैं इन दोनों की बात करूं तो इन दोनों में मार्क्स का डिफरेंस कितना है, एक के पासिंग मार्क्स से 10 ज्यादा है, एक के पासिंग मार्क्स से 5 कम है। तो आप बोलोगे 15, कितने 15। जैसे अगर ये पासिंग मार्क्स है, अगर ये पासिंग मार्क्स है तो इसके है प्लस 10 और इसके है माइनस फाइव। अगर मैं इनका डिफरेंस देखूं तो कितना आ जाएगा 15। परसेंटेज में इनका डिफरेंस कितना है 10%। कितना 10%। मार्क्स में है 15 और इसमें है 10%। क्लियर है? अगर आपसे मैक्सिमम मार्क्स पूछे तो देखो 15 वैल्यू किसकी है 10 की, 100 की कितनी होगी 150। ये मैक्सिमम मार्क्स है, ये क्या है मैक्सिमम मार्क्स है। लेकिन आपसे पूछा पासिंग मार्क्स बताओ कितना है, तो पासिंग मार्क्स देखो ये 15 किसकी वैल्यू है 10 की, चाहिए किसकी 30 की, निकालो 45 ना, 45 इस बच्चे के आए थे, अगर पांच नंबर और ले आता तो पास हो जाता, यानी पासिंग मार्क्स कितना है 50। या जब आपने निकाल दिया 150, 150 का भी 30% निकालोगे तो 45, पांच और ऐड कर दो, या फिर 150 का 40% निकालो कितना आएगा 60, 60 में से 10 घटा दो तो भी 50 आएगा। मेनली आपको पासिंग मार्क्स निकालना है। ओके, टेंथ क्वेश्चन देखो, एक एग्जाम हुआ है, 640 बॉयज एंड 360 गर्ल्स है, इसमें 60% बॉयज पास हैं और 80% गर्ल्स पास हैं। आपसे पूछे कितने लड़कियां फेल हुई है, सॉरी कितने बच्चे फेल हुए हैं। सबसे पहले देखो बॉयज कितने थे 640, पास कितना 60%, 640 का 60% कितना होगा, बोलो बोलो बोलो, 384। वेरी गुड, यही कैलकुलेशन मुझे उम्मीद थी आप लोगों से। देखो 640 का जब आपको 60% निकालना हो तो पहले 600 का 60% निकाला, 360 और 40 का 60% निकाला, कितना 24, ऐड किया आपने 384। अब इसमें से 384 कर दो या फिर जैसे आपको ठीक लगे 256। ये क्या है, ये फेलियर है और ये पास है। ऐसे ही अगर मैं गर्ल्स का देखूं तो गर्ल्स कितनी थी 360, 80% पास हुए थे। अब 360 का 80% कैसे करोगे, देखो दिमाग में करना है, 300 का 80%, 240, 60 का 80%, 48, 240 एंड 48, 288। ये फेल है और ये पास है। अब देखो आपसे पूछा गया है कि बताओ कितने परसेंट बच्चे जो है ना वो फेल हुए हैं, तो टोटल बच्चे थे कितने थे 6 3 9 1000, टोटल बच्चे कितने थे 1000, फेल कितने हुए थे 256 प्लस में दिस, तो कितना हो जाएगा इसमें अगर मैं ये ऐड करूं तो 44 8 52 44 अ अ अ छह अट्ठाईस, 32.8% है क्या? कैलकुलेशन, कैलकुलेशन को हथियार बना लो, ऐसे कर लोगे क्वेश्चन, ऐसे ऐसे। तो यहां तक हमारा नॉर्मल क्वेश्चन था मार्क्स बेस्ड। अब हम करते हैं कुछ पॉपुलेशन बेस्ड। पॉपुलेशन क्वेश्चंस हमेशा ध्यान रखना, एक ही अप्रोच लगाना है। पांच परसेंट बढ़, दस परसेंट बढ़ा तो दस से ग्यारह, दस परसेंट घटा तो दस से नौ, ठीक है, बीस परसेंट बढ़ा तो पांच से छह, बीस परसेंट घटा तो पांच से चार, ठीक है, पच्चीस परसेंट घटा बढ़ा चार से पांच, पच्चीस परसेंट घटा चार से तीन। ऐसे ही करना है सारे क्वेश्चंस, ठीक है। अब देखो जरूरी नहीं है कि पॉपुलेशन ही बढ़े या घटे, प्रॉपर्टी की वैल्यू भी घट बढ़ सकती है, ध्यान रखना। ओके, बेसिकली इस पे अप्रोच सेम रखना है हर क्वेश्चन का। एक प्रॉपर्टी की जो वैल्यू है ना हर साल पांच परसेंट घट जाता है, अगर प्रेजेंट वैल्यू ये है तो बताओ तीन साल पहले कितनी रही होगी, तीन साल पहले कितनी रही होगी, ठीक है, तीन साल पहले। पांच परसेंट घटने का मतलब है कि अगर सौ है तो 95 हो गया, अगर बीस है तो उन्नीस हो गया। अगले साल भी बीस से उन्नीस और अगले साल भी बीस से उन्नीस, क्योंकि तीन साल की बात हो रही है तो तीन हो जाएगा, ठीक है। अब देखो बीस का क्यूब एट थाउजेंड होता है, उन्नीस का क्यूब फिलहाल के लिए हमें नहीं पता है, मान के चलते हैं। अब देखो क्वेश्चन कैसे करोगे, ये है प्रेजेंट वैल्यू, ये है तीन साल पहले की वैल्यू, ठीक है, ये प्रेजेंट, ये तीन साल पहले, बट ये लोग कह रहे हैं प्रेजेंट वैल्यू है इनके पास कितना है, चार लाख ग्यारह हजार फाइव फोर्टी, four one one five four zero. किसकी वैल्यू है, नाइनटीन का क्यूब, यानी nineteen into nineteen into nineteen, और हमें निकालना क्या है, twenty into twenty into twenty. Twenty का क्यूब था आसान तो मैंने लिख दिया। अब देखो ये कटने वाला ही होगा, जो भी नंबर देगा कटने वाला ही होगा। काटो इसको, उन्नीस दूनी अड़तीस, उन्नीस, एक सौ चौदह, एक उन्नीस कट चुका है, ठीक है। अब देखो दूसरा उन्नीस भी काटते हैं, नाइनटीन वन जा नाइनटीन, कैरी फॉरवर्ड टू, छह, ये भी कट गया। फिर कटे sixty into eight thousand, forty eight thousand, sorry चार लाख अस्सी हजार, एक जीरो और आएगा, चार जीरो, ठीक है। देख रहे हो, कोई ट्रिक्स इसको इससे जल्दी नहीं कर सकता। आप ये सब लिखोगे भी नहीं, जब आपको प्रैक्टिस हो जाएगी ना, आपको पता है एक बार एक होगा ट्वेंटी क्यूब, एक होता है नाइनटीन क्यूब। कंपाउंड इंटरेस्ट हम ऐसे ही करने वाले हैं, पूरा कंपाउंड इंटरेस्ट मैं ऐसे ही करवा दूंगा, देखना बहुत प्यार से। क्वेश्चन नंबर बारहवां देखो क्या है। एक आदमी है, एनुअल सैलरी है उसकी आठ लाख अस्सी हजार, eight lakh eighty thousand as his annual salary of the year 2007, which was 10% more than his annual salary in 2006। यानी 2006 से 2007 में 10% बढ़ गया था। तो ऑब्वियस ही बात है ना, ये जो आठ लाख अस्सी हजार है ये 11 की वैल्यू रही होगी। 10% बढ़ने का मतलब तो यही है ना कि 10 से 11 हो गया, तो 10 की वैल्यू कितनी होगी, तो 8 लाख आ जाएगा, ठीक है। ये तो आसान है, ये तो आप खुद भी कर लोगे। एक गांव की ना प्रेजेंट पॉपुलेशन जो है ना वो है 67,600। ये 4% के रेट से ना हर साल बढ़ जाता है। आपसे पूछा है दो साल पहले, ध्यान रखना दो साल पहले क्या उम्र रही होगी, क्या इसकी पॉपुलेशन रही होगी। 4% एनुअली बढ़ रहा है, ठीक है। 4% बढ़ने का मतलब है कि 100 से 104, यानी 25 से 27, हमेशा सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखो तो दो साल दो साल, क्लियर है। यानी कि जो 25 का स्क्वायर यानी 625 है वो दो साल बाद इतना बन जाएगा। देखो मुझे अब आता है, ऐसा नहीं है कि 27 का स्क्वायर नहीं आता या 19 का क्यूब नहीं आता, लेकिन हम करेंगे नहीं, ठीक है।
हम अभी उसकी जरूरत है नहीं, इसका सीधा हो जाएगा। देखो ये क्या है, ये प्रेजेंट वैल्यू है, ये दो साल पहले की वैल्यू है, ठीक है, ये प्रेजेंट वैल्यू है, ये दो साल पहले की वैल्यू है। नाउ सॉरी चार परसेंट है ना, ये ट्वेंटी सिक्स आएगा, माय मिस्टेक, चार परसेंट, आठ परसेंट होता तो ना ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी सिक्स, आ ट्वेंटी सिक्स का क्यूब लिखो, क्यों लिखो, क्योंकि सिक्स सेवेंटी सिक्स सीधा कट रहा है, ठीक है। तो अब देखो six lakh seventy six thousand actually में किसकी वैल्यू है, सिक्स सेवेंटी सिक्स की, चाहिए किसकी, सिक्स ट्वेंटी फाइव की, सिक्स ट्वेंटी फाइव देख रहे हो ये कट जाएगा, तीन जीरो लगा दो सिक्स टू फाइव पे, एक जीरो कम है, ओके है, सिंपल। देखो चार परसेंट का बढ़ने का मतलब है सौ से एक सौ चार होना, यानी पच्चीस से छब्बीस होना, दोनों साल उसी रेट से बढ़ेगा ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी सिक्स, क्योंकि रेट चेंज करने के लिए नहीं बोला ना। अगर रेट चेंज करने के लिए बोल दे तो देखो जैसे पहले साल बढ़ा दस परसेंट तो दस से ग्यारह, दूसरे साल बढ़ा बीस परसेंट यानी पांच से छह, तीसरे साल बढ़ा पच्चीस परसेंट यानी चार से पांच, सिंपल। एक सिटी की ना जो पॉपुलेशन है ना वो है दो बीस हजार, ठीक है, कितनी है twenty thousand. It increases by twenty percent during the first year, thirty percent during the second year. पहले साल वो बीस परसेंट बढ़ा, दूसरे साल तीस परसेंट बढ़ा है, तो दो साल बाद कितना होगा? देखो दस परसेंट ट्वेंटी परसेंट बढ़ने का मतलब है दस से बारह, सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखो पांच से छह, और थर्टी परसेंट बढ़ने का मतलब है सौ से एक सौ तीस, अगर मैं इसको शॉर्टेस्ट फॉर्म में लिखूं तो टेन से थर्टीन, यानी कि जो पॉपुलेशन आज पचास है ना वो दो साल बाद सेवेंटी एट हो जाएगी। जो पॉपुलेशन आज फिफ्टी है वो दो साल बाद कितनी हो जाएगी, सेवेंटी एट हो जाएगी। इन्होंने वैल्यू किसकी दे रखी है, प्रेजेंट की दे रखी है, यानी ट्वेंटी थाउजेंड किसकी वैल्यू है हमारे अकॉर्डिंग, ट्वेंटी थाउजेंड किसकी वैल्यू है, फिफ्टी की, चाहिए किसकी, सेवेंटी एट की। तो जीरो से जीरो, पांच से कट करो चार सौ, चार सौ को सेवेंटी एट से करना है, कितना आ जाएगा, पिछहत्तर इंटू में चार तीन सौ होता है, तीन लाख बारह, तीन इकतीस हजार दो सौ, मल्टीप्लाई कर दोगे अठहत्तर को चार सौ से तो ये आ जाएगा three lakh one thousand two hundred. I hope clear है, सॉरी थर्टी वन थाउजेंड two hundred. एक सिटी है जिसमें ना चालीस परसेंट इलिटरेट है और सिक्सटी परसेंट पुअर है। Among the rich ten percent are illiterate and percentage of illiterate poor and population. ध्यान रखना बच्चे इसमें गलती क्या करते हैं ना, ऐसे लिख देते हैं जैसे हंड्रेड परसेंट की पॉपुलेशन है तो चालीस परसेंट इलिटरेट और सिक्सटी परसेंट पुअर। ऐसे नहीं है भैया, इलिटरेट को लिटरेट से कंपेयर करते हैं, ध्यान रखना। तो इसको ऐसे नहीं करोगे, इसको करोगे कैसे, देखो हमारे पास टोटल कितने लोग थे, सौ, 60% क्या है? पुअर है। तो बचे हुए 40% क्या होगा? रिच। ठीक है, अब इसी को अगर मुझे लिटरेट और इलिटरेट में बांटना हो तो देखो 40% पीपल इलिटरेट है, इलिटरेट कितना है? 40, ये इलिटरेट है, ध्यान रखना। तो लिटरेट कितना हुआ? 60। ये अलग अलग है, ध्यान रखना, वो 60 अलग है, ये 60 अलग है। अब देखो जरा गौर से, among the rich 10% are illiterate. जो रिच लोग हैं ना, यानी ये 40, इसका 10%, इसका 10% लिटरेट और इलिटरेट है। तो इलिटरेट कितना है? 10% यानी कि 4। तो लिटरेट कितना हुआ? 36। और ऐसे ही पुअर में भी देखो, पुअर में अगर इलिटरेट के बारे में बात करें तो टोटल इलिटरेट कितने थे? 40 ना। 40 में से अगर 4 रिच है तो बचे हुए 36 क्या है? पुअर। और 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 बचा हुआ 60 में से घटा दो, ये 24 लिटरेट है। हेंस प्रूव्ड कि जो गरीब होते हैं वो पढ़े लिखे कम होते हैं, यानी कि अगर आप पढ़ लेते हो तो आप अमीर बनने के चांसेस आपकी बढ़ जाती है, आपकी नौकरी लगेगी, पढ़ोगे, ठीक है, और फिर गरीब थोड़ी ना रहे आप, रिच भी नहीं तो लेकिन मिडिल क्लास में तो फॉल करोगे ही ना। क्या पूछा है? The percentage of illiterate poor population. Illiterate poor population कितनी है बताओ? निकाल तो दिया हमने, 36, 36 या 60? सोचो क्या 36 इसका आंसर है? क्या पूछा इसने? The percentage of illiterate poor population कितनी है? अब देखो अगर मैं पुअर को डिवाइड करूं ना 60, तो 60 में 24 और 36 ऐसे था ना। तो अगर मैं गरीबों के बारे में बात करूं ना तो गरीब यानी कि 36 में से 60 में से 36 लोग गरीब है, यानी कि 60% जो पॉपुलेशन है ना गरीबों की वो इलिटरेट है। तो इसका आंसर एक्चुअली में 60 होगा, ना कि 36, ध्यान रखना। क्वेश्चन दिखने में आसान लग सकता है लेकिन आपने देखा कितना घुमाया गया है इसको, ठीक है। क्वेश्चन क्या पूछ रहा है उस पर भी, the percentage of illiterate poor population कितनी है। इलिटरेट पुअर पॉपुलेशन जो है वो बेसिकली अगर मैं टोटल जनसंख्या के बारे में बात करूं ना, शायद इसने ना टोटल जनसंख्या ही बोला है क्योंकि परसेंटेज ऑफ इलिटरेट पुअर बोला है, इसने ये नहीं बोला है कि पुअर में कितने इलिटरेट है। तो अगर इलिटरेट पुअर पूछा है तो फिर तो 36 ही होगा, 36 इसका सही आंसर है, करेक्ट कर लो इसको, ठीक है, क्योंकि इलिटरेट पुअर पॉपुलेशन साथ में बोला गया है। अगर ये पूछा जाता ना कि गरीबों में इलिटरेट की कितनी परसेंटेज है तो 60 होता, लेकिन इलिटरेट पॉपुलेशन परसेंटेज पूछा है और वो टोटल पॉपुलेशन का पूछा है, तो इसीलिए 36 इज करेक्ट आंसर। बहुत प्यारा क्वेश्चन है। 16 देखो क्या है, एक आदमी है receive 1/4 of his capital, वो अब देखो पार्टनरशिप का क्वेश्चन है, हालांकि इसको परसेंटेज में पूछना चाहिए था इनको, सॉरी रेशियो में पूछना चाहिए था। रेशियो जो चैप्टर है ना वो अपने आप में बहुत बड़ा है, उसमें देखोगे आप कॉइन्स, अगला चैप्टर करेंगे हम, उसमें कॉइन्स के क्वेश्चंस आएंगे, उसमें पार्टनरशिप आएगा, तो उसमें ये क्वेश्चन ज्यादा है। एक आदमी है वो वन फोर्थ पे ना, ध्यान रखना, वन फोर्थ पे तीन परसेंट कमा रहा है, ध्यान रखना, टू थर्ड पे पांच परसेंट और रिमेनिंग पे ग्यारह परसेंट। क्लियर है? ग्यारह परसेंट। ये सिंपल दे रखा है इन्होंने। तो बताओ the percentage receive of the whole, कितना परसेंट ये कमाता है। ये दिखने में भले ही मुश्किल लग सकता है लेकिन होता नहीं, आसान होता है। देखो क्या करोगे, यहां फोर है, यहां पे थ्री है, यहां टू है, तो आप कोई ऐसा नंबर मानो जो चार, तीन और दो सब में आ जाए। तो आप बोलोगे सर बारह सौ ले लेते हैं, फोर और थ्री का एलसीएम ही ट्वेल्व हंड्रेड होता है। बेसिकली डिनोमिनेटर में ऐसा लो जिसका एलसीएम निकालना पॉसिबल है। बारह सौ का वन फोर्थ कितना होगा बताओ, थ्री हंड्रेड। थ्री हंड्रेड पे ये तीन परसेंट कमाएगा, यानी कितना कमा लिया, नौ रुपए। Clear? Now two third, two third यानी इसका टू थर्ड यानी एट हंड्रेड, एट हंड्रेड पे फाइव परसेंट कमा रहा है यानी कि चालीस रुपए कमा लेगा। और रिमेनिंग कितना बचा, सौ रुपए ना, ट्वेल्व हंड्रेड में से ये हटा दो तो रिमेनिंग हंड्रेड पे कितना कमा रहा है, इलेवन परसेंट यानी कि ग्यारह रुपए। तो टोटल कितना कमा लिया देखो, चालीस, ग्यारह, इक्यावन, नौ, साठ। इसने टोटल कमाया है सिक्सटी रुपीज। किस पे, ट्वेल्व हंड्रेड पे। ट्वेल्व हंड्रेड पे सिक्सटी कमाया, बताओ परसेंटेज में कितना होगा, आप देखोगे फाइव परसेंट, यानी ये टोटल कितना कमा रहा है, फाइव परसेंट। इसमें कुछ सीखने की जरूरत नहीं थी, थोड़ा सा अप्रोच चेंज करना है और आंसर आपके सामने है। आई होप क्लियर होगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखो क्या है, एक फैक्ट्री है, the production of cycle rose to forty eight four hundred from forty thousand in two year, the rate of growth per annum is. देखो मतलब इस क्वेश्चन में हालांकि हमें फॉर्मूला लगाना है, ठीक है, फॉर्मूला लगाना है, लेकिन जब हम कंपाउंड इंटरेस्ट करेंगे ना तो बहुत प्यार से निकल जाएगा ये, ठीक है। तो अभी मैं दोनों ही बताता हूं। पहला देखो क्या है, जैसे फोर्टी थाउजेंड था, पहले बढ़ा होगा एक्स एक्स परसेंट, क्यों ऐसा ही होगा ना, पहले एक्स परसेंट पहले साल, फिर जो भी आया होगा फिर उस पर दोबारा से एक्स परसेंट बढ़ गया होगा, क्यों ऐसा ही है ना, यानी दो साल बढ़ रहा है। तो इसको ना हम कंपाउंड इंटरेस्ट में लगाएंगे तो फॉर्मूला होता है पी वन प्लस में आर अपॉन में हंड्रेड की पावर एन, ठीक है, पी प्लस में one, P plus one plus R upon में हंड्रेड की power N is equal to amount होता है। तो यहां पे अगर मैं पी की वैल्यू चालीस हजार निकाल दूं, वन प्लस में आर अपॉन में हंड्रेड ऐसे रहने दूं और अमाउंट लिख दूं फोर्टी एट थाउजेंड फोर हंड्रेड, ठीक है। देखो एन यहाँ पे दो साल है, क्योंकि दो है तो दो ही लो। देखो वन प्लस में आर अपॉन में हंड्रेड का स्क्वायर इज इक्वल टू, अगर मैं यहाँ पे देखो दो जीरो से दो जीरो काट दो, फोर, अच्छा एक जीरो कम था, ठीक है, ये आ जाएगा। देखो यहाँ आ गया फोर एटी फोर और यहाँ आ गया फोर हंड्रेड। इसको अब कट करने की जरूरत है नहीं वैसे, देखो क्यों, क्योंकि स्क्वायर को उधर लेके जाओगे ना तो वन प्लस में आर अपॉन में हंड्रेड जो है ये आपका सिंपल ट्वेंटी टू बाई ट्वेंटी बचा। अब कट कर दो इलेवन बाई टेन, आर अपॉन में हंड्रेड इज इक्वल टू, ये वन उधर जाएगा तो वन बाई टेन बचेगा, आर की वैल्यू टेन परसेंट आ गई। रेट कितना आ गया, दस परसेंट आ गया। बट क्या आपको इतना करने की जरूरत है? नहीं। आपने क्या करना है, देखो सिंपल समझना ये चीज, कितना था फोर्टी थाउजेंड, कितना हो गया four lakh eighty four thousand, sorry forty eight thousand four hundred, यही हो गया ना। पहला काम क्या है ना, इसको सिंपलेस्ट रेशियो में कन्वर्ट करो। देखो जैसे दो जीरो से दो जीरो कटा, फिर ये चार से कट करते हैं तो हंड्रेड, चार से इसको कट करूंगा तो वन ट्वेंटी वन, और तो नहीं कट रहा, और नहीं कट रहा ना, ये मैंने कट करके हंड्रेड और वन ट्वेंटी वन लिख दिया। यहां देखो ईयर किसकी बात हो रही है, दो साल की बात हो रही है ना, कितने साल की बात हो रही है, दो साल की। तो ये ना किसी ना किसी का स्क्वायर होगा और ये भी किसी ना किसी का स्क्वायर होगा, क्योंकि दो साल बोला है इसीलिए स्क्वायर बन रहा है। तीन साल होता तो क्यूब बनता, चार साल होता तो पावर फोर बनता, बनेगा ही बनेगा। लेकिन ध्यान रखना सिंपलेस्ट फॉर्म में, सिंपलेस्ट कट कुटा के। अब देखो दस से ग्यारह हो रहा है, यानी कितना बढ़ रहा है, एक ही तो बढ़ रहा है ना, वन बाई टेन कितना परसेंट होता है, टेन परसेंट। देख रहे हो, अब खुद देख लो, ये या ये, मर्जी आपकी। ओके, ये बहुत सिंपल सा अप्रोच है, ये बहुत सिंपल सा अप्रोच है। जब आप बार बार करोगे ना तब जाकर आप एब्जॉर्ब करोगे ये कि यही हो रहा है। और ये हमने कुछ नहीं किया, आप देखो जरा गौर से, इन्होंने भी यही किया है। अब मैं इसको बोलूं कि ये मैंने किया है ना, ये बहुत गलत होगा। देखो क्यों, क्योंकि ये लोग भी इलेवन बाई टेन ला चुके हैं और हमारा भी इलेवन बाई टेन ही आया है। देख रहे हो, हमने भी वही वन बाई टेन किया है, इन्होंने भी वन बाई टेन किया है। देख रहे हो दोनों सेम है। यानी कि ट्रिक्स इज नथिंग, बल्कि आप ना स्टेप समझ रहे हो। तो अगर आपको ये आता है तो आपको ये बहुत प्यार से समझ जाएगा, ठीक है, आपको पता चल जाएगा सर फर्जी बातें कर रहे हैं, जो इन्होंने यहां किया वहीं पे वहां पे भी किया है, तरीका बस चेंज कर दिया है, बस। ये ट्रिक्स कुछ नहीं है, फर्जी बातें हैं, ये सब कंसेप्ट है। अब लोगों ने क्या किया ना, ट्रिक्स को ही कंसेप्ट का नाम दे दिया है।
एक विलेज है, उसकी पॉपुलेशन पांच परसेंट बढ़ती है एनुअली और प्रेजेंट पॉपुलेशन है फोर फोर वन जीरो, ठीक है। तो बताओ दो साल पहले इसकी पॉपुलेशन कितनी है? पांच परसेंट बढ़ने का मतलब क्या है? ट्वेंटी से ट्वेंटी वन होना पहले साल, दूसरे साल भी ट्वेंटी से ट्वेंटी वन होना, यानी कि जो कभी फोर हंड्रेड हुआ करता था वो दो साल बाद कितना हो जाएगा? फोर फोर्टी वन। बट इसने प्रेजेंट दे रखी है कितनी? फोर फोर वन जीरो। दो साल पहले की पूछी है, कोई दिक्कत नहीं है। ये अगर वैल्यू है फोर फोर वन की तो फोर हंड्रेड की कितनी होगी? एक जीरो और लगा दो, एटीन का ए, देख रहे हो कितना आसान है। नाइनटीन देखो क्या है, मशीन की वैल्यू ना डेप्रिसिएट होता है हर साल, कितने परसेंट से? दस परसेंट से। अगर प्रेजेंट वैल्यू पचास हजार है, दो साल बाद कितनी हो जाएगी? देखो डेप्रिसिएट होने का मतलब है सौ से नब्बे होना, दस से नौ होना, दोनों साल दस से नौ होगा, यानी कि सौ से इक्यासी। जो वैल्यू आज हंड्रेड है, दो साल बाद कितनी हो जाएगी? एटी वन हो जाएगी। दस परसेंट डेप्रिसिएट का मतलब ही यही होता है। तो क्या हो गया? फिफ्टी थाउजेंड। किसकी वैल्यू है? हंड्रेड की। चाहिए किसकी? एटी वन की। कट कर दो, एटी वन इंटू फाइव हंड्रेड, चालीस हजार पांच सौ। सिंपल। मशीन है, अगेन पांच परसेंट डेप्रिसिएट हो रहा है, दो पर, आ, कितना है? टू लाख है। तो देखो सेम ही है ना, कितना हो रहा था हंड्रेड से कितना परसेंट डेप्रिसिएट हो रहा था यहाँ पे? पांच परसेंट। तो पांच परसेंट का मतलब है ट्वेंटी से नाइनटीन होना, ट्वेंटी से नाइनटीन होना, यानी कि जो पहले फोर हंड्रेड था वो अब थ्री सिक्सटी वन हो जाएगा। इसकी वैल्यू कितनी है? दो लाख, यानी प्रेजेंट वैल्यू कितनी है? दो लाख। टू लाख किसकी वैल्यू है? फोर हंड्रेड की। चाहिए किसकी? थ्री सिक्सटी वन की। कर दो इसको, one lakh eighty one thousand eighty thousand five hundred ये आ रहा है ना, डेढ़ लाख, हाँ यही आ रहा है, ठीक है, एक लाख अस्सी हजार पांच सौ मल्टीप्लाई करके। अब आ गए हम कुछ इलेक्शंस और वोटिंग पे। ओके, पानी है क्या? लाइए एक बार। सो, चुनाव हो रहा है, चुनाव में आपको कुछ चीजें समझनी है, ठीक है। जो जैसे देखो, मान लो एक गांव में सौ लोग हैं, कितने लोग हैं? सौ लोग हैं। दस लोगों ने वोट नहीं डाला है ना, नब्बे लोगों ने वोट डाल दिया। ये कौन, ये कौन लोग हैं?
cast vote, और ये 10 कौन से हैं? Did not cast vote. Clear? Again अब देखो कास्ट वोट, जो लोग वोट डालते हैं ना, तो कई बार क्या करते हैं, बैलेट को ना ब्लैंक छोड़ देते हैं या कुछ और करते हैं। अगर ऐसा करता है तो उनका वोट इनवैलिड हो जाता है। मान के चलो इसमें से 10% लोगों का वोट इनवैलिड हो गया, यानी कि 9 लोगों का इनवैलिड हो गया और वैलिड कितना हो गया? 81। ठीक है। अब वैलिड में भी क्या होता है, दो लोगों को मिलता है, एक होता है विनर और एक होता है लूजर। इसमें से जो भी विनर होगा उसको मिनिमम सीट होने चाहिए, मिलना चाहिए 41 मिनिमम, और लूजर को मैक्सिमम जो मिल सकता है ना वो है 40, मैक्सिमम 40। आप देखोगे ओवरऑल का 41% ही मिला है इसे, लेकिन फिर भी ये विनर है। तो अक्सर आपने देखा होगा, जैसे हम लोग कहते हैं ना कि अभी जैसे हमारे प्रधानमंत्री हैं मोदी साहब, ठीक है, मोदी जी जो हैं, इनको 50% वोट नहीं मिला है। अगर आप पूरे उसमें देखोगे कि जो पॉपुलेशन है, पॉपुलेशन का कितना ही परसेंट लोग उसको वोट करते हैं। एक तो देखोगे पॉपुलेशन में 50% लोग, 55% लोग, 60% लोग ही वोट करते हैं। उस 60% का भी उनको 35-40% ही मिलता है। क्यों? क्योंकि जितना वोट डाला उसमें से कई सारे इनवैलिड है, और जो उन्होंने वोट डाला भी वो कईयों में बढ़ जाता है। बट क्योंकि डेमोक्रेसी है तो डेमोक्रेसी में क्या होता है कि मेजोरिटी जो जिसको मिलता है वो जीत जाता है। जो मेजोरिटी है, ध्यान रखना, वहां 50% वाला रूल नहीं है, बट जब दो ही लोग हैं तो एक ही रूल लगेगा 50%। तो ये चीजें आपको ध्यान रखनी है, बाकी सब हो जाएगा। ठीक है, ये चीजें इस तरीके से वोटिंग में ऐसे ही वर्क करता है। ये कल नहीं करवाया था मैंने, ये देख लेना। अब देखो क्या है, एक असेंबली इलेक्शन है, एक कैंडिडेट को ना 55% of the total valid vote मिला है, 2% of the total votes were declared invalid. 2% जो वोट डाला है ना वो इनवैलिड है। अगर टोटल नंबर ऑफ वोटर है 1,04,000, तो बताओ the number of valid votes polled in the favour of candidate, candidate को कितना मिला है। देखो सिंपल सी बात है, अगर 100 रहा होता वोट तो इनवैलिड कितना था? 2, और वैलिड 98, और इस 98 का 55% मिला है किसको? विनर को। ध्यान रखना, ये बोला है a candidate got 55% of the total valid votes, total valid का 55%, और लूजर को कितना मिला होगा? 98 का 45%। क्लियर है?
यहां तक कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो टोटल नंबर ऑफ वोट्स कितना दे रखा है, वन लाख फोर थाउजेंड। कितना है, वन लाख फोर थाउजेंड। ये क्या है, ये है टोटल नंबर ऑफ वोट्स, और हमने कितना माना है टोटल नंबर ऑफ वोट्स, 100। ये किसकी वैल्यू है, 100 की। हमें चाहिए किसकी, इसकी चाहिए हमें, यानी कि 98 इंटू फिफ्टी फाइव बाय हंड्रेड की। सॉल्व कर लो, दो जीरो से दो जीरो, एक जीरो से ये जीरो, ये कटा ग्यारह, ये दो, ये कटा उनचास, ठीक है। One zero four into eleven into forty nine. कुछ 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 तो दिक्कत है, एक लाख वन लाख फोर थाउजेंड, ठीक है, जीरो मल्टीप्लाई करें इसको। देखो 49 को 11 से करोगे तो 490, बट यार ये तो 6 डिजिट से भी ऊपर जा रहा है, एक जीरो कहीं पे कम होगा, दो जीरो दो जीरो एक जीरो एक जीरो ग्यारह बजे पचपन दो फोर्टी नाइन, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो, तो 6 डिजिट बन रहा है। क्या गलती कर रहे हैं हम, फिर से देखना एक बार यार, कोई बहुत माइनर सा मिस्टेक हो रहा है। देखो एक लाख चार हजार नाइन्टी एट परसेंट वैलिड वोट है, ठीक है, 98% इसका वैलिड वोट है और उसका 55% ये जीता है। एक जीरो दो जीरो कट गया, एक जीरो से ये कट गया, पांच से कट किया ग्यारह दो फोर्टी नाइन। मल्टीप्लाई करना एक बार इसको, वन जीरो फोर इंटू में फाइव थर्टी नाइन, वही वापस से वही आ गया। फाइव थर्टी नाइन को मल्टीप्लाई करो एक सौ चार से, छत्तीस छः हासिल तीन, नब्बे तिरानवे दो सौ बारह, दो सौ बारह और तिरानवे तीन सौ पाँच, तीन सौ पाँच में से पाँच गए तीस, पाँच सौ तीस और तीस पाँच सौ पैंसठ, five six five nine six, sorry five six five five six है क्या? कितना आ रहा था? जीरो, सॉरी सॉरी पाँच सौ साठ, ठीक है, ये इसका आंसर है। थोड़ा सा मतलब आ, कई बार होता है कि आपका माइंड ना वो करना, मतलब हमें तभी मल्टीप्लाई कर देना चाहिए, हमने सही किया था, बट दिमाग में ऐसा आ रहा था कि थ्री डिजिट को थ्री डिजिट से मल्टीप्लाई करते तो सिक्स डिजिट आएगा, लेकिन पांच डिजिट आएगा, ठीक है। तो मल्टीप्लाई कैसे करना है आपको, सिंपल देखो यहाँ पे हमने पोल क्रॉस पोल ही लगाया था। 539 को किससे मल्टीप्लाई करना था हमें, 104 से। तो देखो नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, कैरी फॉरवर्ड तीन। अब देखो 53 को फोर से करोगे तो 212 आएगा, 10 को 90 से करोगे, 9 से करोगे तो 90 आएगा। 212 में 90 ऐड किया, कितना आएगा 302, 302 प्लस 3 305, कैरी फॉरवर्ड 30, 53 को 10 से किया 530, 560, 56056, ठीक है, ये इसका आंसर है, ठीक है। सॉरी थोड़ा सा इधर उधर हो जाता है, गणित की यही खासियत है, आपको ये कभी परफेक्ट नहीं होने देगी और आप सीखते रहोगे सीखते रहोगे। चलो देखो, एक ऑफिस है, 40% स्टाफ फीमेल है और 40% of the females and 60% of the males voted for me. Me कौन? अभिनव। ओके, देखो 100, मेरे ऑफिस में 100 स्टाफ है जिसमें से 40 फीमेल है और 60 मेल है, ठीक है। अब 40% फीमेल, ध्यान रखना 40% फीमेल यानी कि 16, ओके, और 60% ऑफ मेल्स यानी 36 मुझे वोट किया, यानी टोटल वोट मुझे कितना मिला 36 प्लस 16 52। देख रहे हो कितने लोगों ने वोट नहीं दिया, 48। <clears throat> एक कॉलेज है, एक कॉलेज में इलेक्शन हुआ है और इलेक्शन की बात यह है कि एक कैंडिडेट को 62% वोट मिला है और 144 वोट से वो जीत गया। एक बात बताओ, अगर विनर को मिला 62% तो लूजर को कितना मिला होगा, 38%। 100 में से 62 घटा दो, घटा दो। अब इनके बीच का परसेंटेज का डिफरेंस कितना है, आप बोलोगे 24%। कितना डिफरेंस है, 24%। और मार्क्स में 144, तो 144 किसकी वैल्यू है, 24 की। चाहिए किसकी, क्या पूछा आपसे, तो टोटल नंबर ऑफ वोट्स पूछा है, कर दो इसको, 600 आ जाएगा। क्लियर? अगेन देखो, एक इलेक्शन है जिसमें क्या हुआ है, एक कैंडिडेट है जिसको 84% of the votes elected by a majority of 476। Same देखो, एक को मिला 84%, दूसरे को मिला होगा 16%, दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है बताओ, 68%। कितना, 68%, 68%। अब 68% से ये जीता है, लेकिन नंबर में कितना है ये, 476। तो 476 किसकी वैल्यू है, 68 की। चाहिए किसकी, 100 की। कर लोगे सॉल्व, छह सतह बयालीस, छप्पन, सात से कट रहा है, 700। कितने वोट्स हैं, 700।
इसको प्लीज एक्स वाई लेके ना जबरदस्ती कॉम्प्लिकेट मत करना। अगर एक्स वाई करना है तो फिर वीडियो देखने का कोई मतलब ही नहीं है। सीखो इस चीज को, क्या कर रहा हूं मैं वही करो अप्लाई। दो आदमी हैं, एक इलेक्शन में लड़ रहे हैं भाई साहब पार्लियामेंट इलेक्शन के लिए। जो विनिंग कैंडिडेट है उसको 57% ऑफ द टोटल वोट्स मिला है और 42,000 वोट से जीत गया। तो अगेन देखो, अगर एक को 57 मिला है तो दूसरे को कितना मिला होगा, 43। इनका डिफरेंस कितना है, 14%, और 14% की वैल्यू है 42,000। 42,000 किसकी वैल्यू है, 14% की। चाहिए किसकी, 100 की। आप निकाल दोगे 3 लाख आ जाएगा। 8% of the voters in an election did not cast their vote. 8% वोटरों ने वोट नहीं दिया है। In this election there were only दो टू कैंडिडेट। इलेक्शन में कितने कैंडिडेट हैं, दो कैंडिडेट है। 8% वोटर ने वोट नहीं दिया, सिर्फ दो कैंडिडेट है। विनर को 48% ऑफ द टोटल वोट्स मिला है। ध्यान रखना, टोटल वोट्स मिला है, यानी कि अगर 100 वोट है तो 8 तो इनवैलिड हो गए, सॉरी 8% ने दिया नहीं, 92% लोगों ने वोट दिया। अब देखो जो विनर है, विनर को कितना मिला है, 48%, 48% ऑफ टोटल, यानी कि लूजर को मिला होगा 44%। ये ध्यान रखना, ये टोटल वोट्स का बोला है इसने, इसने वैलिड वोट का नहीं बोला है या जिन्होंने वोट दिया, इसने टोटल वोट का 48% मिला है। और वो अपने कैंडिडेट को, हमारे अकॉर्डिंग तो 4%, लेकिन ये लोग कह रहे हैं 1100, तो 1100 किसकी वैल्यू है, 4 की। चाहिए किसकी, 100 की। कर दो सॉल्व, ठीक है, 27,500 कुछ आ जाएगा, चार पंच दूनी आठ, हाँ 2750, ठीक है, 275 पे दो जीरो लगा दो, 27,500। तो इस क्लास में इतना ही था। आई होप आपको क्लास पसंद आया होगा। पीडीएफ के लिए जरूर आप Telegram Channel कनेक्ट हो जाना, और अगर क्लासेस पसंद वगैरह आती है तो प्लीज़ थोड़ा सा प्यार दिखाया करो, ओके। और अगर आपका कोई दोस्त है जो तैयारी करता है, आपको लगता है कि मेरी क्लासेस इतनी आ, अच्छी है कि उन्हें समझ में आ सकता है, उन्हें शेयर करना चाहिए, तो ज़रूर शेयर किया करो, ठीक है। फिर मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहो।